दोस्तो इंटरनेशनल क्रिकेट में सबसे ज़्यादा रन मारने वाले, सबसे ज़्यादा विकेट लेने वाले, सबसे ज़्यादा सतक और और सतक मारने वाले खिलारी के बारे में आप जानते हुँगे लेकिन आज हम इस वीडियो में जानकारी देंगे सबसे ज्यादा बार इंटरनेशनल मैच में रॉन आउट होने वाले खिलारी के बारे देंगे लेकिन उससे पहले अगर आप हमारे वीडियो पे नहीं है तो वीडियो को जिल से लाइक करें चनल सबस्क्राइब जरूर करें तो चली बिनास में लेते हैं वीडियो को शुरू करते हैं दोस्तो सबसे ज्यादा बार इंटरनेशनल मैच में रॉन आउट होने के मामले में एक नमबर पे आते हैं राहूल द्रवीड राहूल द्रवीड इंटरनेशनल किर्केट में सबसे ज्यादा बार तीरपन बार आउट हुए हैं इसी के साथ राहुुद्रविरा ने इंटरनेशनल किरकेट में अन 40 बार अपने फाटने पार्टनर को आउट करवाया है। वहाई दूसरे नमबर पे आते हैं महला जयवर्धन, महला जयवर्धन इंटरनेशनल किर्केट में एक काउन बार रनाउट हुए हैं, महला जयवर्धन ने अपने साथी खिलारी को 44 बार रनाउट करवाया है, वहाई तीसरे नमबर पे आते हैं इज मामूल हक, इज मामूल हक से व्हाइबन गंड़ी में अपने साथी खिलारी को इंटर्नेशनल किर्केट में 46 बार रन आउट करवाया है अब शाथे नंबर पर आते हैं किर्केट के भगवान कहें जाने वाले पंई खिलारी सचिन तंदूलकर सचिन तेंदूलकर का इंटरनेशनल कििर्केट में 43 बर रुनाउट हुए हैं और सचिन तेंदूलकर ने इंटरनेशनल किर्केट में 45 बार अपने साथी खिलारी को आउंट करवाया है मुही पाचवी नंबर पे आते है ispty wanna एसिटीव वा इंटनैशनल क्यलीकेट में 31 वह और एस्टिव वा ने इंटनैशनल के सथी पिलेयर को 57 वा रना आउट करब रेँ आपने जंकारी के लिए एक बात और बात आते हैं बात स्म पा चेणा catching ए ble रोहित सर्मा इंटरनेशनल किर्केट में पहली बार रन आउट हुए हैं दोस्तो जनकारी अच्छी लगए तो वीडियो को दिशे लाइक करें चैनल को सब्स्ट्राब ज़रूर करें तो आईसे हैं किर्केट से जुरी ख़वर हमारे चैनल पे हर रोज आप